गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो जा रहे हैं हम लोग बात करने बेसिक FIRST-AID मैनेजमेंट पर, ठीक है। आज हम लोग इसमें कई चीज़ों को जानेंगे कि FIRST-AID का डेफिनेशन क्या है और जो FIRST-AIDER होते हैं उनके लिए क्या-क्या रूल्स होते हैं, क्या-क्या रेगुलेशन होते हैं जिनको ड्यूरिंग FIRST-AID पालन करना ज़रूरी होता है। उसके बाद हम लोग इसमें जानेंगे 3PS यानी aim of first aid, first aid क्यों दिया जाता है। तो तीन चीज़ों को हम लोग आज इसमें जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। देन, अ, हम लोग आगे बढ़ने से पहले यही कहना चाहेंगे कि जो लोग अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और कहीं भी कोई प्रॉब्लम्स होते हैं तो आप उसे कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं, मैं उसको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। ओके, चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं DEFINITIONOFFIRSTAID। सबसे पहले देखेंगे हम लोग FIRST-AID का डेफिनेशन कि FIRST-AID क्या होता है। First aid is the initial assistance or treatment given to a casualty for any injury or sudden illness before the arrival of an ambulance, doctor or other qualified person. Simple है, FIRST-AID जिसको हिंदी में प्राथमिक उपचार कहा जाता है, ठीक है, शुरुआती इलाज कह सकते हैं, शुरुआती इलाज या प्राथमिक उपचार या FIRST-AID, ठीक है। इनिशियल असिस्टेंस का मतलब होता है शुरुआती मदद, यानी कोई कैजुअल्टी, कैजुअल्टी का मतलब जो पीड़ित व्यक्ति होती है, होता है, सॉरी, जो पीड़ित व्यक्ति होता है, या कोई भी मर्द के रूप में हो या महिला के रूप में हो, कोई भी जो कैजुअल्टी होता है या होती है, चाहे उसको किसी तरह की इंजुरी हो या उसको किसी तरह की बीमारी हो, अचानक होने वाली बीमारी हो, उसको शुरुआत में जो हम मदद करते हैं, जो उसके रोकथाम के लिए जो भी हम कदम उठाते हैं, that is called first aid. Okay, तब तक जब तक कि कोई एम्बुलेंस आना जाए उसको हॉस्पिटल तक ले जाने के लिए, या कोई डॉक्टर ना आ जाए, या क्वालिफाइड पर्सन का मतलब उस विभाग से रिलेटेड जो आदमी जानकार है, उस बीमारी से रिलेटेड जो जानकार है या जो डॉक्टर है वो आ ना जाए, तब तक जो कुछ भी हम बचाव के लिए उसके लिए करते हैं शुरुआती में, वो हमारा क्या होता है, FIRST-AID होता है। So first aid is a initial assistance. First aid शुरुआती मदद है या ट्रीटमेंट है जो किसी भी, है ना, कैजुअलिटी को दिया जाता है, किसी भी पीड़ित को दिया जाता है, किसी की इंजुरी की वजह से या अचानक बीमारी होने की वजह से इससे पहले कि कोई एंबुलेंस, डॉक्टर या कोई भी क्वालिफाइड पर्सन आए। सिंपल ये कह सकते हैं FIRST-AID एक प्राथमिक उपचार है जो किसी भी घायल व्यक्ति को या अचानक होने वाली बीमारी वाले व्यक्ति को दिया जाता है, इससे पहले कि हॉस्पिटल उसको पहुंचाया जाए या एंबुलेंस आकर उसको लेके जाए या डॉक्टर आकर उसका इलाज शुरू करे या कोई भी क्वालिफाइड पर्सन जो उस रोग से संबंधित उसका सही उपचार कर सके वो आना जाए, तब तक हम उसके रोकथाम के लिए जो भी करते हैं that is called first aid. First aid is the provision of initial care of an illness और इंजुरी। वही चीज को यहां समझाया है कि FIRST-AID एक तरह का प्रावधान है जो हम शुरुआती ध्यान रखते हैं किसी भी बीमारी का या किसी भी इंजुरी का। It is usually perform by a lay person to a sick और injured and a casualty until definitive medical treatment can be accessed. कहते हैं कि ये आदमी जो कैजुअलिटी होता है, मोस्टली इसको लेटा करके ही हमें FIRST-AID देना चाहिए और लेटा करके ही FIRST-AID दिया जाता है, है कि नहीं? किसी को भी किसी तरह की जख्मी हो जाए या घायल हो जाए या उसको किसी तरह की अचानक कोई बीमारी हो जाए तो इन, उसको तुरंत क्या करना चाहिए, है ना, फ्लैट जमीन पे या फ्लैट कोई भी ऑब्जेक्ट पे जो बराबर हो, चौकी वगैरह इस तरह का, उस पे क्या करना चाहिए, उसको लेटा देना चाहिए, ठीक है। और यहां कहना यह चाहते हैं कि जब तक उसका ट्रीटमेंट एक्सेस नहीं हो जाता, यानी जब तक प्रॉपर उसकी, है ना, मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू नहीं हो जाता, तब तक हम उसका क्या करते हैं, एक तरह से ध्यान रखते हैं। सर्टेन सेल्फ लिमिटिंग इलनेस और minor injuries may not require further medical care past the first aid intervention. यह कहना यह चाहते हैं कि कभी-कभी हमें छोटी-मोटी चोट लगती है, है कि नहीं, छोटा-मोटा जख्म होता है और हम लोग FIRST-AID लेने के बाद और अधिक डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। ऐसा आपके साथ भी बार-बार हुआ होगा, जैसे अचानक कभी चोट लग गई या छोटा-मोटा जख्म हो गया तो आप मरहम पट्टी बांध लेते हैं, है कि नहीं, हल्दी चूना या कोई भी, है ना, दर्द निवारक जो पेन किलर मरहम वगैरह होते हैं, है ना, या क्रीम जो होते हैं उसको लगा लेते हैं, या पानी गर्म करके सेक लेते हैं, या इस तरह का जो भी छोटा मोटा एक दो टेबलेट वगैरह लेकर के हम लोग क्या होते हैं, ठीक हो जाते हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि FIRST-AID के बाद हमको फर्दर और कोई इलाज की जरूरत नहीं पड़ती है छोटे मोटे चोट के लिए, ठीक है। उसके बाद यहां कहना यह चाहते हैं, it generally consist of a series of simple and in some cases potentially life saving technique that an individual can train to perform with, है ना, मिनिमल इक्विपमेंट। और कहना यह चाहते हैं कि FIRST-AID कई तरह से दिया जाता है और कई उसके स्टेप्स भी होते हैं और कुछ हमारे जो लाइफ सेविंग टेक्निक्स होते हैं जिसको सीपीआर एबीसी के रूप में हम लोग जानते हैं, इसको अलग से हम पढ़ाएंगे और इसके लिए अलग से वीडियो भी बनेगा। और कहना ये चाहते हैं कि ये सारी चीजें देने के लिए बहुत आ, मतलब एक इंडिविजुअल आदमी भी दे सकता है, बहुत ज्यादा उसको ट्रेनिंग की रिक्वायर्ड नहीं होती है। अगर वो थोड़ा बहुत जानता है तो आराम से इस तरह का FIRST-AID का काम वो आराम से कर सकता है या दे सकता है। और FIRST-AID देने के लिए बहुत सारे इक्विपमेंट और बहुत सारे सामान या सामग्री की जरूरत भी नहीं पड़ती है। It often consists of a one-time short-term treatment and required little technology or training to administrator. ठीक है, यह कहना ये चाहते हैं कि जो FIRST-AID होता है वो वन टाइम होता है, शॉर्ट टर्म होता है। ये नहीं कि आप FIRST-AID दे रहे हैं, बार बार दे रहे हैं, बार बार दे रहे हैं, बार बार दे रहे हैं और बार बार आपके प्रयास के चक्कर में ऐसा हुआ कि उसको सही ट्रीटमेंट तक आप ले नहीं गए और इंसान अपना दम ना तोड़ दे। ठीक है, इस बात का भी हमें ध्यान रखना पड़ता है कि हम FIRST-AID वन टाइम देंगे, बार बार हम आ, उस पर एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे, शॉर्ट टर्म में देंगे और जितनी जल्दी होगी, अगर पेशेंट की हालत सही नहीं है, as soon as possible should transfer to the hospital और take immediate advice from the doctors by help by mobiles और बाय अदर कम्युनिकेशन डिवाइसेस। ओके, तो हमें तुरंत करना चाहिए और बहुत कम टेक्नोलॉजी भी इसकी जरूरत पड़ती है और ट्रेनिंग वगैरह हो तो आराम से इसको कर सकते हैं। बट इस बात का ख्याल रहे कि FIRST-AID देंगे, ऐसा ना हो कि FIRST-AID के चक्कर में हम बहुत ज्यादा डिले ना कर दें या बहुत ज्यादा लेट ना कर दें। आपको समझ में नहीं आ रहा फिर भी आप बार बार कोई चीज को किए जा रहे हैं, इससे किसी की जान भी जा सकती है या किसी का जान जोखिम में पड़ सकता है। इस बात का ध्यान हमें रखना बहुत जरूरी होता है। आगे है golden rules. Actually golden rules for first aider है ये, golden rules for first aiders. Golden rules का मतलब होता है यानी बहुमूल्य कथन, यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। यहां कहना चाहता हूं the below given rules are very important and the first aider should have a complete knowledge of these rules. कहना ये चाहते हैं कि जो नीचे बातें आपको बताई जा रही हैं वो first-aider के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और first-aider को भी चाहिए कि इन बातों का नॉलेज रखते हुए और इन बातों का ध्यान रखते हुए ही क्या करें, वो FIRST-AID दें। पहला उनके लिए रूल है कि be quick, calm and methodical. पहला रूल first-aider के लिए यह होता है जो FIRST-AID देने जा रहे हैं कि उनको तेज करना चाहिए। कोई भी जो भी उनको काम करना है कैजुअलिटी के लिए, घायल व्यक्ति के लिए, तो उनको तेज करना चाहिए। धीरे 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 उनको काम नहीं करना चाहिए। और काम का मतलब होता है शांत, शांति बनाए रखना चाहिए, वहां शोर शराबा नहीं मचाना चाहिए। और मेथोडिकल का मतलब होता है तरीके से काम को करना चाहिए, ढंग से करना चाहिए, यानी उटांग पटांग कुछ भी किए जा रहे हैं, इधर उधर कुछ भी किए जा रहे हैं, ऐसा नहीं, बल्कि जो मेथड है, जो सही तरीका एंड रूल्स हैं, उसका हमें पालन करते हुए काम को करना चाहिए। दूसरा रूल है उनके लिए avoid over crowding, deep discussion, but pressure but reassure and encourage. यहां कहना यह चाहते हैं कि जहां घायल व्यक्ति को रखा गया है, जहां FIRST-AID उनको दिया जा रहा है, वहां भीड़ लगने नहीं देना चाहिए, ठीक है। भीड़ की, भीड़ देखकर पेशेंट काफी घबराने लगते हैं, उसके अंदर और भी डर पैदा होने लगता है, इसलिए बिल्कुल भीड़ नहीं लगने देना है। और वहां डीप डिस्कशन नहीं करना है, अरे क्या हो गया, अरे कैसे हो गया, अरे बचेगा नहीं, लगता है अब इसकी जिंदगी चौपट हो गई, कुछ भी अनाप शनाप लोग होते हैं ना, चार मुंह चार तरह की बातें करने लगते हैं, ऐसा कुछ भी वहां बातचीत नहीं करना है, बल्कि उनको प्रोत्साहन देना है, है ना, उनको दिलासा देना है, उनको इंकरेज करना है और पेशेंट को रीएश्योर करते रहना है। रीएश्योर का मतलब पेशेंट की हालत पर नजर बनाए रखना है, उनको घबराने नहीं देना है और उनकी परिस्थिति पर भी कड़ी नजर रखनी है कि उसकी परिस्थिति कैसी है। थर्ड पॉइंट होता है उनके लिए चेक पल्स एंड ब्रीदिंग, है ना, उनका जो रक्तचाप होता है, जो पल्स होता है, पल्स को देखते रहना है, नब्ज जिसको बोलते हैं, ठीक है। ब्रीदिंग, सांस, सांस कैसा ले रहा है, ले रहा है नहीं ले रहा है। अगर सांस नहीं ले रहा है तो उसको हार्ट मसाज, आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन देना पड़ता है, इसको सीपीआर कहा जाता है या सीपीआर 10। इसका वीडियो अलग से बनेगा और ये वीडियो जब बनेगा तो आपको अलग से एक्सप्लेन किया जाएगा। चौथा रूल है उनके लिए check for bleeding, stop it by pressure technique. बताना यहां ये चाहते हैं कि FIRST-AIDER को ध्यान देना है कि कहीं खून तो नहीं निकल रहा है। अगर खून निकल रहा है तो प्रेशर टेक्निक का मतलब होता है कि कस के हाथ से पकड़ के वहां चाप के रखना चाहिए, ठीक है। तो कुछ देर जब जहां से खून निकल रहा है वहां हाथ से दाब के चाप के कुछ देर से रख-, रखिएगा तो ब्लड वहां क्या होता है, क्लोटिंग हो जाता है 5 7 10 मिनट के बाद। उसके बाद क्या है, मरहम बैंडेज जो भी बांधना वो सब बांधेंगे तो इससे खून क्या हो जाता है, रुक जाता है, ठीक है। पांचवा उनके लिए रूल है कि if shock due to fluid loss treat giving fluids. कहना यह चाहते हैं कभी-कभी कोई बंदा डिहाइड्रेट हो जाता है, यानी उसका बीमारी का कारण जो है ना, शरीर के अंदर पानी का कमी हो जाना हो जाता है। अक्सर आप लोग देखते हैं कि गर्मी के दिनों में बहुत सारे लोग चक्कर खा के गिर जाते हैं, पानी कम पीते हैं और क्या हो जाते हैं, वो डिहाइड्रेट हो जाते हैं। अगर ऐसा कुछ है तो तुरंत उसको क्या है, फ्लूइड देना चाहिए, यानी जूस देना चाहिए, पानी देना चाहिए, लस्सी देना चाहिए, कॉफी, चाय, दूध, जो भी तरल पदार्थ है वो उनको तुरंत देने की जरूरत है, ठीक है।
छठा रूल है कि टुक आउट है ना फॉर फ्रैक्चर इमोबिलाइज है ना गिव पेन रिलीवर। उसके बाद कहना यह चाहते हैं कि अगर कहीं फ्रैक्चर हुआ है तो जरा सा उसको ध्यान देखिए और उसको हिलाना डोलाना नहीं चाहिए, ठीक है। एक्चुअली यहाँ टुक आउट हो गया है, यहाँ टुक आउट नहीं लुक आउट होना चाहिए, ठीक है। लुक आउट फॉर फ्रैक्चर, यहाँ कहना चाहते हैं कि अगर फ्रैक्चर यानी हड्डी उड्डी कहीं टूट गई है तो उस, उस वाले पार्ट को पकड़ के हिलाना नहीं चाहिए या उसको पकड़ के उठाना बैठाना नहीं चाहिए। इमोबिलाइज का मतलब होता है उसको स्थिर रहने देना चाहिए, और मोबाइल का मतलब होता है चलने वाली चीज जो चलते रहती है उसको मोबाइल कहते हैं, इसीलिए ऑटोमोबाइल कहा जाता है, चार चक्का जो गाड़ियां होती हैं, ठीक है। और give pain reliever, pain reliever देने का मतलब यह होता है कि उनको दर्द की दवा देना है, ठीक है। अगर खूब दर्द हो रहा है तो पेन रिलीवर जो दवा, पेन किलर जो दवा आती है, केवल यही एक मेडिसिन दे सकते हैं। Do not try to remove the clothes deliberately और अननेसेसरीली, यहां कहना यह चाहते हैं कि उसके शरीर से कपड़ा अनावश्यक ना हटाएं, ठीक है, अनावश्यक उनका कपड़ा ना हटाएं। डिलिबरेटली का मतलब होता है जानबूझकर, ठीक है, जानबूझकर अननेसेसरी शरीर से कपड़ा ना हटाएं, ठीक है। खासतौर पे लेडीज हूं तो इसका खास ध्यान रखना पड़ता है कि ज्यादा बेहतर होता है कि लेडीज का FIRST-AID लेडीज ही दें, ठीक है। इन केस लेडीज नहीं है तो आप पूरी प्रिकॉशन के साथ, है कि नहीं, और पूरे, अ, मतलब, अ, बचाव के साथ आपको क्या करना है, पूरे सेफ्टी के साथ उनको FIRST-AID देना है। और कपड़ा शरीर का है ना अननेसेसरी बिल्कुल भी हटाना नहीं है। Do not attempt too much, और बताते हैं कि कोई भी चीज बार-बार नहीं करना है। यह बात पहले भी कहा गया है कि FIRST-AID आप दे रहे हैं, एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे हैं। ये नहीं कि कोई चीज आप बार-बार किए जा रहे हैं, बार-बार किए जा रहे हैं, और बार-बार करने के चक्कर में हो सकता है कि उस आदमी की जान ना चली जाए, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो ठीक है, किए, नहीं हुआ तो आप तुरंत क्या कीजिए, असिस्टेंस लीजिए, मदद लीजिए, आप संपर्क बनाइए क्वालिफाइड पर्सन से और डॉक्टर से, हॉस्पिटल से, ओके। नौवां रूल होता है FIRST-AIDER के लिए कि transfer the casualty to the nearest hospital, और जितनी जल्दी हो सके कैजुअल्टी को क्या करना चाहिए, जो आसपास का हॉस्पिटल है तुरंत वहां उसको क्या करना चाहिए, ट्रांसफर करना चाहिए, डिले तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। आगे अब हम बात यह करेंगे कि कैजुअल्टी क्या होता है, किसको कैजुअल्टी कहा जाता है। तो casualty is a person involve in an accident suffering from injury shock, है ना। कहना यहां ये चाहते हैं कि कैजुअल्टी उसको कहा जाता है जो किसी भी दुर्घटना में क्या होता है, वो शामिल होता है। यानी एक तरह से यह कह सकते हैं, किसी भी दुर्घटना होने के कारण उसको किसी तरह की इंजुरी, दर्द या पीड़ा होता है, उसी को क्या कहते हैं हम लोग? कैजुअलिटी। यानी पीड़ित व्यक्ति, घायल आदमी को क्या कहा जाता है? Casualty. First aider, first aider is a person providing first aid, और FirstAider उस व्यक्ति को कहा जाता है जो FirstAid देता है। अब यहां सवाल यह है कि आखिर FirstAid क्यों दिया जाता है, FirstAid देने के पीछे रीजन क्या है। The three main aims of first aid, first aid देने के पीछे तीन उद्देश्य होते हैं। कितने उद्देश्य होते हैं? तीन उद्देश्य होते हैं। Commonly refer to as the three P S, और आमतौर पर इसको थ्री पी एस से क्या किया जाता है? रेफर किया जाता है। थ्री पी एस इसलिए कहा जाता है, इसका जो तीनों वर्ड है ना, तीनों पी से शुरू होता है, तो तीन पी से शुरू होने वाला वर्ड इसलिए थ्री हो गया, तीन है तो थ्री, और तीनों पी से शुरू हो रहा है तो पी, थ्री पी और एस, क्योंकि तीन हो गया ना, दो से ज्यादा हो गया तो प्लूरल हो गया, इसलिए थ्री पी एस। तो थ्री पी एस को याद रखिए, aim of first aid is three P S. First aid देने का उद्देश्य थ्री पी एस होता है। पहला प्रिजर्व लाइफ, प्रिजर्व लाइफ का मतलब सेविंग लाइफ, किसी की जिंदगी को बचा लेना सबसे पहला यही उद्देश्य होता है। दूसरा है प्रिवेंट डिटोरेशन, जो भी उनको इंजुरी हुई है, जो भी उनकी हालत खराब हुई है, जो भी उसको पेन हुआ है, उससे उसको क्या करना है? बचाना है, रोकना है, ठीक है, ये हमारा दूसरा उद्देश्य होता है। तीसरा होता है प्रमोट रिकवरी। प्रमोट रिकवरी का मतलब यह होता है कि जो कुछ भी उसको हुआ अब उसको पहले जैसा बनाना करना, कैसे? इलाज के जरिए से। मान के चलिए किसी का पैर टूट गया तो प्रमोट रिकवरी का मतलब यह है कि उस टूटे हुए पैर को जोड़ने का जो भी इलाज करना है वो सब इलाज किया जाए ताकि टूटा हुआ पैर उसका फिर से जुड़ जाए। यही हुआ प्रमोट रिकवरी। किसी को मान के चलिए बहुत ज्यादा बुखार हुआ, बुखार होने के बाद उसको काफी कमजोरी हो गई, काफी उसको, अ, अजीब सा लग रहा है, ठीक है, तो इलाज वगैरह करके उनको पहले जैसा बना देना, पहले जैसा कर देना, वही क्या होता है? रिकवरी। जैसे बोलते हैं ना कि हमको कोरोना हुआ, ठीक है, लेकिन कोरोना तो खैर ठीक हो गया, लेकिन अभी हम रिकवर नहीं हुए हैं, अब धीरे धीरे हम क्या हो रहे हैं? रिकवर हो रहे हैं। The aim of first aid include preserve life. तो FirstAid का एम क्या होता है? जिंदगी को बचाना, preventing injury from getting worse, है ना, जो कुछ भी उसके साथ बुरा हुआ है उस बुरे परिस्थिति से उस, और उस बुरे जख्मी हालत से उसको क्या करना? बचा लेना।
एडिंग रिकवरी और उसको है ना रिकवर करना, यानी पुनः जो अवस्था था उसका उसी की तरफ लेके जाना, रिलीविंग पेन, उसके दर्द को कम करना, एंड प्रोटेक्टिंग द अनकॉन्शियसनेस, अगर कोई बेहोश हो गया है तो उसकी बेहोशी को है ना बचाना, बचाने मीन्स यानी उसको होश में लाने की प्रयास करना। The main objective is to save lives. और FIRST-AID का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जो पार्ट होता है वो क्या होता है? जिंदगी को बचाना, जीवन का सुरक्षा करना, जीवन को बचा लेना। ठीक है। What is FIRST-AID kit? अब यहां से आपको बता रहे हैं कि FIRST-AID kit क्या होता है। FIRST-AID kit अक्सर आप लोग सुनते हैं, ए FIRST-AID kit और medical kit is a collection of supplies and equipment used to give immediate medical treatment, primarily to treat injuries and other aim और अदर है ना मिल्ड और मॉडरेट मेडिकल कंडीशन। कहना यहाँ ये चाहते हैं कि FIRST-AID kit एक मेडिकल किट होता है जिसमें कुछ सामानों को रखा जाता है ताकि अचानक किसी को बीमारी हो गई या किसी को इंजुरी हो गई, चाहे हल्की बीमारी हो या कुछ भी इस तरह का थोड़ा ज्यादा हो, तो तुरंत उसका क्या किया जा सके, ट्रीटमेंट किया जा सके। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, FIRST-AID kit. FIRST-AID kit में मोस्टली बैंडेजेस होना बहुत जरूरी होता है, एंटीबायोटिक है ना, ऑइंटमेंट, एंटीबायोटिक दवाएं होना चाहिए उसमें या मरहम वगैरह, सीजर यानी कैंची होनी चाहिए, कॉटन यानी रुई होना चाहिए, एडहेसिव बैंडेजेस यानी जो बैंडेजेस होते हैं जो चिपकने वाले होते हैं वो सारे होने चाहिए। बाद बाकी आपको इमेजेस में दिखाया गया है, जैसे टॉर्च वगैरह भी रख सकते हैं, हैंड ग्लोव्स रख सकते हैं, पिन रख सकते हैं, मास्क रख सकते हैं, उसके बाद थर्मोमीटर जो आ, आप बुखार वगैरह को चेक किया जाता है वो रख सकते हैं, आ, या इस तरह का जो और भी इससे रिलेटेड जो दवाइयां होती हैं, दवाइयां तो नहीं सॉरी, एक पेन किलर एटलीस्ट रख सकते हैं, पेन किलर ORS वगैरह को रखा जा सकता है। उसके बाद जो है आपका कॉटन वगैरह, डिटोल्स वगैरह को रखा जा सकता है FIRST-AID kit box में, लेकिन मेडिसिन रखने का अलाव नहीं है। तो पेन किलर ना रख करके हम लोग दवाई को ना रख करके पेन किलर स्प्रे भी आता है, हाँ, तो वो भी हम लोग रख सकते हैं ताकि इमीडिएट उसको है ना पेन से क्या मिले, आराम मिले। तो ये रहा आपका FIRST-AID से जुड़ा हुआ चैप्टर। तो प्लीज जो लोग अब तक नहीं देखे FIRST-AID से रिलेटेड तो वो आप इसको जरूर देख सकते।